जय श्री राम दोस्तों, हिंदू धर्म से जुड़े व्रत और त्योहारों की जानकारी प्राप्त करने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकोन पर क्लिक करें। दीपावली का त्योहार हर साल कार्तिक मास की अमावस्या तिथी को मनाया जाता है। इस दिन धन की देवी मा लक्ष्मी और गनेश जी का विधिवत पूजन किया जाता है, जिससे प्रसन होकर मा लक्ष्मी भक्तों को सुख समृद्धी का आशिरवाद प्रदान करती है। दिवाली से पहले धनतिरस का पर्व मनाया जाता है, इस वीडियो में दीपावली 2022 सही तिथी, लक्ष्मी पूजन शुब मुहूर्थ मेहत्व और इसकी पूजा विधी के बारे में बताएंगे। लक्ष्मी पूजन शुब मुहूर्थ 2022 साल 2022 में दिवाली का पर्व 24 अक्टूबर दिन सोमवार को मनाया जाएगा। पांच बच के 27 मिनट से। अमावस्या तिथी समाप्त होगी 25 अक्टूबर शाम के 4 बच के 18 मिनट पर। दिवाली लक्ष्मी पूजन विधी शास्त्रों के अनुसार दिवाली पर लक्ष्मी पूजन का विशेश महत्वा होता है। कार्तिक अमावस्या के दिन दिवाली मनाई जाती है। लक्ष्मी पूजन शुब मुहूर्ट में करना चाहिए। शुब मुहूर्ट में की गई पूजा से मा लक्ष्मी प्रसन होती हैं और भक्तों को आशिरवाद प्रदान करती हैं। अमावस्या तिथी पर संध्याकाल और रात्री शुब मुहूर्ट में मा लक्ष्मी भगवान गनेश जी की पूजा आराधना की जाती है। संध्यकाल के समय घर के पूजा स्थल पर चौकी पर लक्षमी गनेश जी की प्रतिमा और जल से भरे कलश की स्थापना करें। अब मा लक्षमी गनेश जी के सामने घी के दीपक जलाएं, इसके बाद हाथ में जलव पुष्पले कर सभी देवी देवताओं का आहवान करें और विदिवत मा लक्षमी और गनेश जी की पूजा करें। पूजा में खील, बताशी, पंच मेवा, गुर, फल, फूल, मिठाई, कमल का फूल और मा लक्षमी जी को प्रियक ओडिया अर्पित करें। अब माता लक्षमी के मंत्रों का जाप और श्री सूप्त का पाठ करें। अधन के देवता कुबेर जी का पूजन करना भी शुब होता है। दीवाली का मेहत्व शास्त्रों में हर व्रत त्योहार को प्रमुक माना जाता है। विबिन त्योहारों पर ग्रहों की दिशा और विशेश योग बनते हैं, जो व्यक्ति के जीवन पर प्रभाव डालते है दीपावली के दोरान किसी भी नए कार्य की शुरुआत और किसी वस्तू की खरीददारी करना शुब होता है। जोतिश अनुसार दीपावली के आसपास सूर्य और चंद्रमा तुला राशी में और स्वाती नक्षत्र में होते हैं। मान्यता है कि सूर्य और चंद्रमा की यह स्थिती शुबफल देती है, दीपावली आध्यात्मिक और सामाजिक दोनों रूप से मेहत्व रखती है। यह पर्व, अंधकार पर प्रकाश, अज्यान पर ज्यान, असत्य पर सत्य, और बुराई पर अच्छाई की जीत का उत्सब माना जाता है। यह थी दिवाली 2022 की जानकारी, अगर वीडियो अच्छा लगा, तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, और शेय करें। जय श्री राम